आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। इस श्रृंखला के पिछले कार्यक्रम में हमने जाना था सांख्यिकी की उत्पत्ति, उसके महत्व, उसकी उपयोगिता और उसके विकास के बारे में। हमने सीखा था आंकड़ों को प्रभावी रूप से प्रस्तुत करना और उनसे निष्कर्ष निकालना। आइए आज सीखते हैं आंकड़ों का विश्लेषण करने के कुछ तरीके, जिसमें हम सीखेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों को ज्ञात करना। पहले प्रश्न उठता है, ये केंद्रीय प्रवृत्ति की माप आखिर हैं क्या? विद्यार्थियों, अगर आपसे कोई आपके परीक्षा फल के बारे में पूछे तो आप कैसे बताते हैं? आइए एक बालिका प्रज्ञा के परीक्षा फल पर विचार करते हैं। प्रज्ञा के प्राप्तांक इस सारणी में दिए गए हैं। एक तरीका है कि हम विषयवार अंकों को बताएँ, जैसे उसको गणित में मिले हैं सौ में से अस्सी अंक, अंग्रेजी में सौ में से अठहत्तर, हिंदी में सौ में से नवासी, या दूसरे हम कहें कि प्रज्ञा को पिचासी प्रतिशत अंक मिले हैं। सामान्यतः आप सब भी अपना परीक्षाफल इसी तरह से बताते हैं। दूसरे तरीके में एक ही संख्या पिचासी प्रज्ञा के पाँच विषयों के अलग-अलग अंकों का प्रतिनिधित्व करती है। यहाँ तो यह आंकड़े केवल पाँच विषयों तक सीमित हैं, अर्थात केवल पाँच आंकड़े हैं। लेकिन अगर ये आंकड़े बहुत बड़ी संख्या में हों, बहुत सारे आंकड़े हों, तब क्या अलग-अलग एक-एक आंकड़े का विवरण देना संभव होगा? जैसे हम बताना चाहते हैं भारत के नागरिकों की आयु के आंकड़े, क्या यह संभव है कि हम एक अरब व्यक्तियों की अलग-अलग आयु का आंकड़ा दे सकें? नहीं, यह संभव नहीं है। तब हम इसे कैसे बताते हैं कि भारत में प्रति व्यक्ति औसत आयु पैंसठ वर्ष है। इस दूसरे तरीके में एक संख्या पैंसठ एक अरब अलग-अलग संख्याओं का प्रतिनिधित्व कर रही है। अर्थात हम एक ऐसी माप या ऐसी संख्या ज्ञात करने की कोशिश करते हैं जिसमें यह एक संख्या ही बहुत सारे आंकड़ों का प्रतिनिधित्व कर सके। यह एक संख्या या यह एक आंकड़ा ही केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है। तो आइए सीखते हैं केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों को ज्ञात करना। इसमें हम सीखेंगे तीन प्रकार की केंद्रीय प्रवृत्ति की माप ज्ञात करना, जो हैं माध्य, माध्यक और बहुलक। आइए माध्य ज्ञात करना सीखते हैं। माध्य केंद्रीय प्रवृत्ति का सबसे सरल और सबसे लोकप्रिय माप है। जब भी हम औसत आय, औसत आयु, औसत उपज इस तरह के तथ्यों का प्रयोग करते हैं या इस तरह के शब्दों का प्रयोग करते हैं, तब ये हमें माध्य की गणना करके ही प्राप्त होते हैं। आइए इसे एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। हमारे पास दक्षिण अफ्रीका में हुए क्रिकेट विश्व कप में सचिन तेंदुलकर द्वारा नौ मैचों में बनाए गए रनों के आंकड़े हैं। बावन, छत्तीस, पचास, एक सौ बावन, सत्तानवे, अट्ठानवे, पाँच, पंद्रह और छियासी। सचिन का रन औसत निकालने के लिए हम इन आंकड़ों का माध्य ज्ञात करते हैं। माध्य ज्ञात करने के लिए हम इन सब आंकड़ों को जोड़ देते हैं और इन सबको जोड़ने पर हमें मिलता है पाँच सौ इक्यानवे। अब हम आंकड़ों को गिनते हैं। ये हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। माध्य निकालने के लिए हम आंकड़ों के इस योग को आंकड़ों की संख्या से भाग दे देते हैं नौ से और हमें मिलता है पैंसठ दशमलव छः छः। इस तरह से हम जान पाते हैं कि औसतन सचिन ने प्रति मैच पैंसठ दशमलव छः छः रन बनाए। यदि आंकड़ों में विचर, जो इस उदाहरण में रनों की संख्या है, को हम x से निरूपित करें, जैसे इस उदाहरण में विचर है रनों की संख्या, और इस विचर के विभिन्न मान हमें x1, x2, x3 से xn तक मिले हों, तब माध्य निकालने के लिए माध्य को हम निरूपित करते हैं x बार से। ये जो ऊपर एक डंडा बना हुआ है इसे हम बार बोलते हैं। माध्य को निरूपित किया जाता है x बार से, और इसके लिए हम आंकड़ों के योग को आंकड़ों की संख्या जो यहाँ पर n है से भाग दे देते हैं। इस योग को जो x1, x2, x3 से xn तक विभिन्न आंकड़ों के योग को दर्शा रहा है, इसे हम सिग्मा x से निरूपित करते हैं। ये जो चिन्ह आप देख रहे हैं इसे सिग्मा बोलते हैं और इसको हम भाग दे देते हैं आंकड़ों की संख्या n से। इस विधि से हम अपरिष्कृत आंकड़ों का समांतर माध्य ज्ञात करते हैं। ध्यान रखिएगा, इसमें आंकड़ों को किसी भी प्रकार से आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने की आवश्यकता नहीं होती। आंकड़े जिस रूप में भी हैं हम उन्हें उसी क्रम में या उसी रूप में जोड़ देते हैं और उनकी संख्या को गिनकर उससे भाग दे देते हैं। इस श्रृंखला के पिछले कार्यक्रम में आंकड़ों के वर्गीकरण की प्रक्रिया में जो सबसे पहली सारणी हमने बनाई थी वह थी विचर और उसकी बारंबारता सारणी। अर्थात जो आंकड़ा जितनी बार आता था, हम उसे लिखकर बारंबारता सारणी बनाते थे। आइए सीखते हैं कि आंकड़े अगर हमें विचर और उसकी बारंबारता के रूप में दिए हुए हों, तब उस स्थिति में हम माध्य कैसे ज्ञात करते हैं। ये आंकड़े हैं कक्षा 10 के 50 छात्रों के गणित में प्राप्त अंकों के। इस स्थिति में माध्य निकालने के लिए हम विचर के मान जो यहाँ पर प्राप्तांक हैं बारह को उसकी बारंबारता यानी छात्रों की संख्या आठ से गुणा कर देते हैं। बारह को आठ से गुणा करने पर हमें मिलता है छियानवे। इसी प्रकार अट्ठारह को छः से गुणा करने पर हमें मिलता है एक सौ आठ, पच्चीस को पंद्रह से गुणा करने पर हमें मिलता है तीन सौ पिछहत्तर, इकतीस को सोलह से गुणा करने पर हमें मिलता है चार सौ छियानवे, पैंतालीस को पाँच से गुणा करने पर हमें मिलता है दो सौ पच्चीस। इस प्रकार से हम देखते हैं कि प्रत्येक छात्र, एक छात्र के अंक हैं बारह, तो आठ छात्रों के अंक हुए छियानवे, यानी बारह अंक प्राप्त करने वाले समस्त छात्रों का योग हुआ छियानवे। इस स्तंभ में सभी छात्रों के प्राप्तांक हैं। हम इसका योग प्राप्त करते हैं, ये हमें मिलता है एक हज़ार तीन सौ। छात्रों की संख्या है पचास और माध्य ज्ञात करने के लिए हम कुल प्राप्तांकों को कुल छात्रों की संख्या से भाग दे देते हैं, हमें मिलता है छब्बीस। इस प्रकार हम पाते हैं कि छात्रों के औसत अंक छब्बीस हैं। यदि बारंबारता सारणी में विचर x के विभिन्न मान हैं x1, x2, x3, xn और उनकी संबंधित बारंबारताएं हैं f1, f2, f3, fn, तब इस स्थिति में माध्य निकालने के लिए हम विचर के मान को संबंधित बारंबारता से गुणा कर देते हैं और बारंबारताओं के योग को हम निरूपित करते हैं सिग्मा एफ आई से, जहां आई का मान एक से एन तक है। इनके गुणनफल के योग को हम निरूपित करते हैं sigma F I X I से और आई का मान वही है एक से एन तक। यह एक से एन तक का अर्थ है कि यह है आंकड़ों की संख्या। इस स्थिति में माध्य निकालने के लिए विचर और बारंबारताओं के गुणनफल के योग को हम निरूपित करते हैं sigma F I X I, जहां आई का मान है आंकड़ों की संख्या, यानी एक से एन तक, और बारंबारताओं के योग को हम निरूपित करते हैं सिग्मा एफ़ आई से। यहाँ भी आंकड़ों की संख्या वही है, एक से एन तक। और इसका माध्य निकालने के लिए हम गुणनफल के योग को भाग दे देते हैं बारंबारताओं के योग से। गुणनफल का योग, जैसे हमने बताया, इसको हम निरूपित करते हैं sigma F I X I से और बारंबारताओं के योग को सिग्मा एफ़ आई से। अवर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता सारणी का माध्य निकालने के लिए इस प्रक्रिया को हम विभिन्न पदों में बांट सकते हैं। विचर राशि के मान को एक्स आई से और बारंबारता को एफ़ आई से निरूपित करें। संबंधित एक्स आई और एफ़ आई को गुणा करते हैं और गुणनफल को एफ़ आई गुणा एक्स आई से निरूपित करते हैं। बारंबारताओं के योग को सिग्मा एफ़ आई से निरूपित करते हैं और माध्य निकालने के लिए हम प्रयोग करते हैं इस सूत्र का sigma F I X I अर्थात गुणनफलों के योग को हम सिग्मा एफ़ आई बारंबारताओं के योग से भाग दे देते हैं। आइए इस प्रक्रिया को एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। हमारे पास दिल्ली के चारों ओर पर्यटन स्थलों की संख्या और दिल्ली से उनकी दूरी के आंकड़े हैं। ये आंकड़े हैं इस सारणी के रूप में। दूरी को निरूपित किया गया है एक्स आई से और पर्यटन स्थलों की संख्या को एफ़ आई से। हम पहले विचर एक्स आई को गुणा करते हैं उसकी बारंबारता से, जो यहाँ पर है पाँच और उसकी बारंबारता है सात, गुणा करने पर हमें मिलता है पैंतीस। ऐसे ही बारह को बीस से गुणा करने पर हमें मिलता है दो सौ चालीस, सोलह को आठ से गुणा करें तो मिलता है एक सौ अट्ठाईस, बीस को नौ से गुणा करें तो मिलता है एक सौ अस्सी और बत्तीस को छः से गुणा करने पर हमें मिलता है एक सौ बानवे। बारंबारता और विचर के गुणनफल का योग ज्ञात करते हैं, यह हमें मिलता है सात सौ पिछहत्तर। माध्य निकालने के लिए हम प्रयोग करते हैं इस सूत्र को, sigma F I X I को भाग देते हैं सिग्मा एफ़ आई से। Sigma F I X I अर्थात गुणनफलों का योग है सात सौ पिछहत्तर। हम सात सौ पिछहत्तर को भाग दे देते हैं पचास से और हमें मिलता है पंद्रह दशमलव पाँच। अर्थात हम जान पाते हैं कि दिल्ली से औसतन पर्यटन स्थल पंद्रह दशमलव पाँच किलोमीटर की दूरी पर हैं। आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण में हमने एक सारणी बनाई थी, वर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता सारणी।
आइए सीखते हैं कि आंकड़े अगर वर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता सारणी के रूप में हो, तब उनका माध्य हम कैसे ज्ञात करते हैं। हमारे पास 40 दुकानों से प्रतिदिन होने वाले लाभ के आंकड़े हैं, जो हमें इस सारणी के रूप में दिए गए हैं। चार दुकानों का लाभ है ज़ीरो से पचास रुपए के बीच में, इसी प्रकार आठ का पचास से सौ। अब प्रश्न उठता है कि ये चार दुकानें जिनका लाभ ज़ीरो से पचास रुपए के बीच में है, इसमें हम इन चार दुकानों का पूरा लाभ ज्ञात करने के लिए किस संख्या से गुणा करें। अगर आप याद करें तो पिछले कार्यक्रम में हमने एक संख्या निकाली थी जो इस वर्ग का प्रतिनिधित्व करती थी, जिसको हमने कहा था वर्ग चिन्ह, और वह इस वर्ग के बीच की संख्या होती थी। अर्थात अगर यहाँ पर हम इस वर्ग का मध्य मान या वर्ग चिन्ह निकालें तो वो हमें मिलता है 25। इस प्रकार हम प्रत्येक वर्ग का वर्ग चिन्ह निकाल लेते हैं। दूसरे का 75, तीसरे का 125, चौथे का 175 और पांचवें का 225। यहाँ पर यह संख्या 25 इस वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है और इस मान को हम गुणा कर देते हैं इस वर्ग की बारंबारता यानी 4 से। 4 को 25 से गुणा करने पर हमें मिलता है 100। ऐसे ही 8 को 75 से गुणा करने पर मिलता है 600। 10 को 125 से गुणा करें तो मिलता है 1250। 175 को 12 से गुणा करें तो मिलता है 2100। 6 को 225 से गुणा करें तो मिलता है 1350। और इन सब का योग अगर हम निकालें तो हमें मिलता है चौवन सौ। बारंबारताओं और मध्यमान का योग हमें प्राप्त होता है चौवन सौ। हमारा सूत्र था sigma F I X I को हम भाग दे देते हैं सिग्मा एफ आई से। Sigma F I X I का मान हमें प्राप्त हुआ है चौवन सौ, इसलिए हम चौवन सौ को भाग दे देते हैं बारंबारताओं के योग 40 से, और भाग देने पर हमें मिलता है 135। इस प्रकार हम जान पाते हैं कि प्रति दुकान औसतन लाभ 135 रुपये है। वर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता सारणी का माध्य ज्ञात करने की इस प्रक्रिया को हम इन पदों में बांट सकते हैं। वर्ग श्रृंखला के मध्य मूल्य ज्ञात करते हैं और इनको एक्स आई से निरूपित करते हैं। मध्य मूल्यों और संबंधित बारंबारताओं को गुणा करते हैं। इनके गुणनफल को एफ I x आई से निरूपित करते हैं। बारंबारताओं के योग को सिग्मा एफ आई से तथा गुणनफल के योग को sigma F I X I से निरूपित करते हैं।
माध्य निकालने के लिए हम गुणनफलों के योग अर्थात सिग्मा एफ़ I x आई को बारंबारताओं के योग अर्थात सिग्मा एफ़ आई से भाग दे देते हैं। आइए एक उदाहरण की सहायता से इस प्रक्रिया को समझते हैं। हमारे पास हैं 50 छात्रों के गणित विषय के प्राप्तांकों के आंकड़े जो वर्गीकृत श्रृंखला के रूप में हैं। आइए इनका माध्य ज्ञात करते हैं। ज़ीरो से 10 के वर्ग का मध्य मूल्य हमें मिलता है पाँच, दस से बीस का पंद्रह, बीस से तीस का पच्चीस, तीस से चालीस का पैंतीस, चालीस से पचास का पैंतालीस। मध्य मूल्यों को बारंबारता से गुणा करें तो पाँच की गुणा पाँच से करने पर हमें मिलता है पच्चीस, आठ को पंद्रह से गुणा करें तो हमें मिलता है एक सौ बीस, पंद्रह को पच्चीस से गुणा करें तो हमें मिलता है तीन सौ पिछहत्तर, सोलह को पैंतीस से गुणा करें तो हमें मिलता है पाँच सौ साठ और छः को पैंतालीस से गुणा करें तो हमें मिलता है दो सौ सत्तर। छात्रों की संख्या अर्थात बारंबारताओं का योग है पचास और गुणनफलों का योग हमें मिलता है तेरह सौ पचास। माध्य निकालने के लिए हम गुणनफलों के योग अर्थात 1350 को भाग देते हैं बारंबारताओं के योग 50 से। माध्य एक्स बार बराबर हमें मिलता है 1350 को 50 से भाग देने पर 27। आज हमने जाना केंद्रीय प्रवृत्ति की माप क्या होती हैं, उनकी उपयोगिता क्या है, उनकी आवश्यकता क्या है। हमने सीखा अपरिष्कृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना, सारणीबद्ध आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना और वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना। अब इन विधियों का प्रयोग कर आप अपनी पाठ्यपुस्तक के प्रश्नों को हल करें।